प्यारे विध्यार्थियों, श्वागत हैं आपका आमारे यूट्टूब चैनल पर विध्यार्थियों, आज की खक्षा में हम समझेंगे गनित कक्षा 4 इवं 5 में प्रियाश काईरी पुस्थी का कारी पत्रक पिच्चानवे, हाइए शुरू करते हैं, कारी पत्रक पिच्च और उनके बीच बड़ा बराबर छोटा में से उचे चिन्न लगाईए अब इन चिन्नों में जिस तरफ खुला मुँँ उस तरफ बड़ी बिन्न होगी और जिस तरफ बंद मुँँ उस तरफ छोटी बिन्न होगी और दोनों तरफ बराबर हो तो यह बराबर का चिन्न पहला है ये बीन्टे देखिए कुल 4 बाग है चार में से एक बाग चाहेंकित बीन्ट बनेंगी एक बटड़ा-4 और इस तरह कुल 4 बाग में से एक बंड़ा-4 इधर भी एक बनाच जार इस वी बेन चाहन बने हुई बिन बनेगी 2 बटा 4 और इस तरब 4 में से 3 बाग चाहेंगे तो बिन बनेगी 3 बटा 4 कौन सी जादा है यह जादा है यह कम है यानि इस तरब खुला मू रहेगा इस तरब बंद मू रहेगा और यह इस प्रकार से चिन्न लगेगा तिसरा इसमें देखिए कुल 1,2,3,4,5,6,7,8,8 में से 1,2,3,4,5,8 में से 5 बाग चाहेंगे बिन बनेगी 5 बटा 8 और इदर 1,2,3,4,5,6,7,8,8 में से 3 बाग चाहेंगे बिन बनेगी 3 बटा 8 यह जादा है यह जादा है तो आप यहान देखेंगे तो इस तरब यह वाला ज कम है या चिन्न इस प्रकार से लगेगा खुला मूँ ज्यादा की तरफ बंद मूँ कम की तरफ कि चलिए अगला हम कि सवाल नमर दो समान बिन्नों को दर्शाने वाले चायंकित बागों का मिलान कीजिए देखिए इस तरफ यह हैं तीन में से से ऊ-पाग चायंकित यानि एक बटा थीन और इस तरह भी एक बटा तीन दोनों को हम मिला देएंगे यह है कि इड़u बटा चार यानि आदा और इस तंसरे भी एक बटा दो यानि ये हैं आदा इसको मिलाएंगे इधर देखेंगे एक दो दो, तीन, चार, पांच, छे, बारा, बारा में दो चाहेंगे, यानि दो बटा, बारा, यानि ये दोनों बराबर हैं, हम इनको मिला लेंगे, तो विद्यार्थियों, ये हमने समझा, कारी पत्रक पिच्चाण वे, आप भी ध्यानपुरोग समझें, और इसका अभ्यास कीजि मिलते हैं, अगली क्लास में, नए विडियो, नए कंटेन के साथ में, तब तक के लिए, थेंक्यू, देन्यवाद, जे हिन, जे भारत, आपका दिन शुबर हैं, थेंक्यू.